खुश रहो, तंदरुस्त रहो, जाग रूक रहो ते जीन्देबस दे रहो मैं डॉक्टर संतोष कुमार प्रोफेसर ओफ यूरोलोजी हां मुख्य सेहर संस्था पीजी आई चंडीगडविच हां गदूदा दा कैंसर, किड्नी कैंसर, बलैडर कैंसर, किड्नी ची रुकावट, सेक्स दियां समस्या, गदूदा दी रुकावट, इना सारयां चीजांदा मैं इलाज करदा हां गदूदा दा कैंसर जो पहले पड़ाव ते गदूद एक गरंथी है एक गरंथी है जो बंद्या चुंदी है एक गरंथी पशाब दी थैली दे थले वाले हिस्से चुंदी है ते 50 साल बाद एस गरंथी जो कैंसर होंदा डर रहनदा है एस्थे में बहुत सारी या वीडियोस बनाईया होई यहने ते कुछ एस्थी रोकदाम लई है पड़ाव एक ते पड़ाव दोच की सरजरी होंदी है जदो कैंसर फैल जानदा है ताउदो की एलाज होंदा है एस्थे लेए जदो कैंसर आ गया है उस्तो बाद खाना पीना, रहना सैना, कि दादा रखना चाहिदा है, उस्ते भी वीडियो बनाए हो इने, की करना चाहिदा है कि कैंसर ना हो, उस्ते भी मैं वीडियो बनाए हो इने, तुसी यो वीडियो देख सकते हो, ते अपनी चिंता तुसी मेनू मैसेज कर सकते हो, पर पड़ाव चार आखरी पड़ाव चे गुदूदा दा कैंसर है जिस दा इलाज ते नाल ता जीवन दी गुणवनता ते लंबाई वदा सकदे हां पर ठीक नहीं कर सकदे तहार मरीज हुंदा है पतालांदी कोशिश करदा है या रिष्टेदार पतालांदा जतन करदे हैं केना दा जीवन किन्ना रह गया किन्ने साले जीनगे अपने परिवार दा केड़ा केड़ा कम जीन्दे जी पूरा कर लेंगे एक बहुत वड़ा समाजिक पहलू है किसे भी कैंसर दा ते मैं आज उस दा जवाब देन दा जतन करांगा कि असी किद्दा जान सकते हैं कि गदूदा दा कैंसर तेजी नल फैलेगा या होली होली वदेगा मैं फैली होई कैंसर दी गाल करदा हां How long do we live with advanced metastatic जिस दे विच कैंसर फैल चुका है उस दे विच असी किन्ने साल जिन्दा रहांगे असी अपने परिवार्दी केडी केडी जिम्मेवारी पूरी कर लेए एही जे सानू अंदाजा हो जानदा है कि असी किन्ने साल जिवांगे साधी जिन्दगी इन्ने साल है पारे अंदाजा लाना बड़ा उखा है सारे पेरामीटर सोन दे बावजूद भी तुसी बिलकुल अंदाजा नहीं ला सक दे पर एक कोशिश है एक मदद करदा है अंदाजा लांच ताँ एक गदूदा दी गरंती है एक दे कैंसर दे सेल जो दो बहर आ जान देने खून दे नाल, फेफड़ियां चले जान देने, हड़ियां चले जान देने, लिंफ नोट से चले जान देने एक देखो एक लाल लाल सारे गदूदा दे कैंसर दा फैलना है ताएं कैंसर जदो फैल जान्दा है उन्हों मेटास्टेटिक गदूदा दा कैंसर के इंदे ने फैल्या होया गदूदा दा कैंसर के इंदे ने चोथा बड़ाव गदूदा दा कैंसर के इंदे ने तर जो दो रिपोर्ट आंदी है बाइआप्सी तो बाद रिपोर्ट आन दी है उस्ट ग्लीशन स्कोर देख्या जानदा है कि ये 3 प्लस 3 है या 5 प्लस 5 है जिद्दा जिद्दा ग्लीशन स्कोर वादधा जानदा है कैंसर दा फैलना वादधा जानदा है खतरना कैंसर हो जानदा है Gleason score किना है उसने बाद पड़ाव MRI पीएसम में पैट कर देने ते देख देने की केड़ा पड़ाव है पड़ाव एक, दो, तेन, चार पड़ाव एक, ते दो च्छता उपचारिक सर्जरी कर देने रोबोटिक सर्जरी कर देने पार तेन्च छेती पड़ाव च्रबोटिक सर्जरी कर सक देया नहीं ता हॉर्मोनल इलाज या होर कोई तरह दा इलाज चलदा है ते जिद्धा जिद्धा पड़ाव वादा है पड़ाव चार वमारी है ता देखना पेंदा है कि किनिया जगाते एक कैंसर गया है जे कैंसर लिंफ नोड बड़े बड़े लिंफ नोड जे कैंसर गया है जिगर चे कैंसर गया है फेपडिया चे कैंसर गया है ता एक कैंसर बहुत खराब मनने आ जानदा है जोटीयां छोटीयां गरंथियां चेंसर गया है, लिंफ नोड चेंसर चोटा है, हड़ियां चेंसर एक यां दो जगा ते इही है, ताँ ए थोड़ा ठीक मन्ने आ जानदा है फेर एक क्लिनिकल स्टेच देख्या जान्दा है पीएसे में पैट स्कैन दे नाल कि ये बिमारी किते किते गई है जे जिगर्च चली गई है उन्हों विस्टरल मेटास्टेटिक केंदे हैं जो चंगी गल नहीं है जे एक विया दो जगाच है तो थोड़ा ठीक है उस्तो बाद पीएसे किन्ना है जे पीएसे काट है ता चंगा है जे पीएसे बहुत ज़्यादा है पच्ची पजास और तो भी ज़्यादा है ता चंगी गल नहीं है रोजमरादी सेथ कि दादी है जिननों एक कैंसर पता लगा है ओ किन्ने तंदरुस्त हन चंगे तंदरुस्त हन सबर उस्दा जादा है ता चंगा है ते जे ओ मोटा है कमजोर है तकड़ा नहीं है ता फिर चंगी गल नहीं है किन्या जगाते एक एंसर है फैलिया होया कैंसर है ता गदूदा तो बाहर जा सकता है एक दो जगाते जा सकता है या सौ जगाते जा सकता है एक एंसर ता एक किन्या जगाते बमारी गई है जिन्या काट जगाते बमारी फैली है उन्ना चंगा है ग्लीशन स्कोर ते आपा चर्चा कर लेई, सीरम पीएस से ते भी चर्चा कर लेई इस तो लवा दर्द किनना है जे किसे मरीज नू बहुत ज़्यादा शरीरिक दर्द हो रहा है ता बिमारी ज़्यादा है जिगर्च जे गई हैता बिमारी ज़्यादा है खून जे काठ है ता हड़ियां पूरियां कैंसर नाल बदल गईया हन ताइदा मतलब बिमारी जादा है उन हड़ियां दा स्कैन खून जे काठ है ता बिमारी जादा है जे हड़ियां दे स्कैन या PSMA पैट्च कई जगा फैलिया होया है तब उस दा मतलब बिमारी ज़ादा है इस तो अलावा जे alkaline phosphate दी मातरा बहुत ज़ादा है phosphatase दी मातरा इस दा मतलब बिमारी ज़ादा है ते ए सारे कारण होंदे ने जो की मदद कारदे ने ए पता करन लेई की साढ़ी वमारी किनी खतरनाक है या किनी नहीं एदे नाल genetic mutation genetic mutation कर दे हैं आम तो अरते बहुत महिंगा है genetic mutation नाले वधिया तरीके नाले टेस्ट हले उपलब्द नहीं है एसलिए आम तोरते इसनु करनदा कोई लाब नहीं है पर सारिया दोईया दे नाल रिडिस्टेंस हुंदी है हॉर्मोनल इलाज, कीमो थेरपी या होर कोई उपलब्द जो भी इलाज है फरक ना पैंते ए टेस्क रा सकते हैं पर उस दी लागत बहुत जादा है ते जेड़ा उस दा इलाज है ओवी बहुत वदिया नहीं है लखांच खर्चा आंदा है एक महीने दा इलाज दो तो तेन लाक च पेंदा है ते उस नाल बहुत जादा फाइदा नहीं है पर इस तरीके टेस्ट करन नाल पता लाग जानदा है पता लगदा है कि ये कैंसर किनना का तेज है ता किदा इननू काबू किता जाए ता जे कैंसर तेज है ता उसनू अग्रेसिवली इलाज करन दी लोड हुन दी है दो तेन तरह दी कैंसर मारक दवाईया देनाल इलाज करन दी लोड हुन दी है फिर एवी देख देहां कि साड़े लच्छन किन्य चेती ठीक हो गए P.S. किन्य जल्दी हेथा आ गया P.S. जीरो तो थले आया या नहीं जीरो दे कोल किन्य चेती आ गया ते किन्य देर तक दब्या होया रहा P.S. किन्य के समे तक थले रहा इस तो सानू पता चल जानदा है कि ये जो साड़ा कदूदा दा कैंसर जो फैल्या हो या सी ए साड़ी जिन्दगी नूँ अंदाजन कि नक समें दे सकदा है आम तौर ते कहा जानदा है कि जे ए बिमारी फैल्ली होइए ता देर तो दो साल तक दा समा मरीज कोल होनदा है पर कदे कदे जे कैंसर तेज होवे ता समा काटवी सकदा है पर कदे कदे असर बहुत चंगा हुन्दा है ता ये कैंसर ज्यादा टाइम तक कंट्रोल च रहन्दा है ये इलाज नाल गुनवन्ता ते लंबाई जिंदगी दी वदा सकदे हा पर चंगे तरीके जियौन नाल, चंगे खान पीन नाल, रोजाना सैर नाल, शारीरिक तंदरुस्ती दे नाल, चंगी सोच नाल, इलाज दे नाल, ए सारियां गला, तोहड़ी जिन्दगी नू हमेशा चंगे पासे लेके जा सकदिया हन तंदरुस्तरो, खोशरो, सुखीरो, तन्यवाद